हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी socialscience educator शालू सांगवान। तो आज हम इस सेशन में बात करेंगे how to identify question in social science. Identification की बात अभी से मैडम क्यों करने लगे? बेटा आपके कुछ चैप्टर्स जो हैं आइडेंटिफाई करने के लिए रेडी हो चुके हैं, क्योंकि आपने चैप्टर्स पढ़ लिए हैं और आपकी समर वेकेशन का टाइम चल रहा है, तो आपको आइडेंटिफिकेशन भी अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि आपका सिलेबस cbse ने बहुत ज़्यादा वास्ट कर दिया और पूरे एनुअल एग्जाम होगा आपका, लास्ट में एक बार ही आपका एग्जाम होगा जो cbse लेगी आपका। तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट करना होगा कि आपको अभी से प्रैक्टिस इसलिए करना होगा क्योंकि आपके कुछ चैप्टर आपके हो चुके हैं। I hope approx आपके 3 और 4 चैप्टर आपके हो चुके होंगे, जिसमें से आपने आइडेंटिफिकेशन करना स्टार्ट करना है कि cbse क्वेश्चन कैसे पूछती है। जो चैप्टर हो चुके हैं उसमें से आपने आइडेंटिफिकेशन करना अभी से स्टार्ट करना है, क्योंकि समर वेकेशन में आपके पास थोड़ा बहुत टाइम है जिसमें से आप हाफ एन आवर या 1 आवर आप अपनी socialscience को दे सकते हो, जिसमें से आप क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कैसे क्वेश्चंस को पहचानना चाहिए, हमें कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और कैसे क्वेश्चन में हमें और ये देखना है कि क्वेश्चन को कैसे पूछती है cbse और उसको हमें आंसर कैसे करना है। तो इसीलिए ये प्रैक्टिस करना भी अभी से जरूरी है। जो चैप्टर आपके हो चुके हैं, अब आपके पास टाइम है, तो आप इन सबको आइडेंटिफाई कर सकते हो उन चैप्टर्स को और अपने socialscience के सिलेबस को भी, आप प्रीवियस क्वेश्चंस को भी उठाकर वो चीज़ें आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो आज सारी बातें हम आइडेंटिफिकेशन ऑफ क्वेश्चन के ऊपर करेंगे इस सेशन में। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। सबसे पहले आपकी vacation, I hope you all are enjoying your summer vacations. मुझे ये सब पता है कि सभी पूरा फुल फुल एंजॉय कर रहे होंगे, अपनी फैमिली के साथ अपना टाइम स्पेंड कर रहे होंगे, अपनी हैबिट्स, नई गुड हैबिट्स को डेवलप कर रहे होंगे, अपनी जो पहले से जो आपकी हैबिट्स हैं और हॉबीज़ हैं जो उनके साथ इंजॉय कर रहे होंगे आप सभी, और अपनी स्किल्स, कुछ बच्चे हैं जो अपनी स्किल्स को डेवलप करने के लिए कुछ नए नए तरीके अपनाते हैं और सीखते भी हैं, ठीक है, तो वो सब भी आप कर रहे होंगे। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, कुछ टाइम पीरियड अपनी socialscience को भी देना है, जिसमें से आपने अभी से अपनी क्वेश्चन आइडेंटिफिकेशन स्टार्ट करनी है, ठीक है। तो उसके लिए आपको मैं कुछ ट्रिक्स दूंगी जिसको आपको ध्यान में रखना है और अपने क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करना है कि क्या मैं क्वेश्चन समझने लगा हूँ, क्या मैं क्वेश्चन अगर इस चैप्टर से जो मेरे चैप्टर हो चुके हैं, क्या मैं अगर उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, उन चैप्टर से कोई क्वेश्चन आते हैं, क्या मैं उन्हें कर पाऊंगा। तो आपने उन सब की प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है जो आपके चैप्टर हो चुके हैं, सिर्फ उनको आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, उसके लिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आपको उठाना है, एक या दो तीन जो भी आपके पास होंगे, या फिर आप क्या कर सकते हैं, गूगल से डाउनलोड भी कर सकते हैं प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन, ठीक है। आपने उनको डाउनलोड करना है या कोई सैंपल पेपर होगा पीछे का तो आपने वो उठाकर देखना है, ठीक है। आपने उसमें से ये देखना है कि जो चैप्टर आपके हो चुके हैं उसमें से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए। तो आपने क्वेश्चंस को देखना है कि जो चैप्टर आपका हो चुका है, मान लीजिए कोई भी चैप्टर उठा लीजिए, आपने ज्योग्राफी का उठाना है ज्योग्राफी का उठा लीजिए, सिविक्स का उठाना है सिविक्स का उठा लीजिए, हिस्ट्री का उठाना है हिस्ट्री का उठा लीजिए, जो भी आपके चैप्टर हो चुके हैं उनमें से कोई एक चैप्टर आप उठा लीजिए। अब क्या करना है, आपने क्वेश्चन देखना है उसमें से, ठीक है। सैंपल पेपर में से क्वेश्चन देख लीजिए या आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप ले रहे हो तो उसमें से आपने उस चैप्टर का कोई एक क्वेश्चन उठाना है, ठीक है। उस क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना है सबसे पहले, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन कैसे करते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन को रीड आउट करना चाहिए, ठीक है। रीड कर लीजिए उसको और उसको समझिए, सबसे पहले उसको अंडरस्टैंड कीजिए कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। अगर आप क्वेश्चन को समझ जाते हो कि क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या चीज पूछी गई है तो आपके लिए वो बहुत ज्यादा इजी हो जाता है उसका आंसर देना, ठीक है। सबसे मेन होता है क्वेश्चन को समझना, और यही टास्क पूरा साल बच्चे प्रैक्टिस करते हैं और लास्ट में भी वही प्रॉब्लम्स आती हैं पेपर में कि मैम क्वेश्चन समझ नहीं आया, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको भी बोल रही हूँ क्योंकि आपके पास अभी थोड़ा टाइम पीरियड है, वेकेशंस चल रही हैं आपकी, तो इसमें अगर आप आइडेंटिफिकेशन करना स्टार्ट कर देते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा आगे चलकर, ठीक है। तो आपने क्या करना है, क्वेश्चन को सबसे पहले केयरफुली रीड करना है उसको, ठीक है। जैसे आप उसको रीड कर लेते हो तो आपको अगर क्वेश्चन समझ में आ गया तो आपके लिए आंसर लिखना आसान हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है आपको, उसको आइडेंटिफाई कर लिया आपने, ठीक है। आइडेंटिफाई करने के लिए क्या किया, सबसे पहले उसको रीड किया, रीड करके आपको क्वेश्चन समझ आ गया, ठीक है। आप क्या करोगे, उसके जो भी आपको समझ आया, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। तो एग्जाम्पल में क्या चीज रखी है देखिए, पहले मैं अपने आप को थोड़ा छोटा कर लेती हूँ ताकि आपको चीज सही समझ में आए। देखो यहाँ मैंने एग्जाम्पल के लिए आपके सामने क्वेश्चन रखा है, देखिए, explain the climate condition of the production of wheat, name any two major wheat producing states in India, which type of soil is required for the cultivation. अब देखो यहाँ पर क्या पूछा है आपके, ये क्वेश्चन पूछा गया एग्रीकल्चर चैप्टर से, ठीक है। मैंने आपको सीधा ही बता दिया, अगर आपका हो चुका है तो आपके लिए ये सिर्फ मैंने एक एग्जाम्पल उठाया कि आपको क्वेश्चन को करना कैसे है। आपने क्या करना है, क्वेश्चंस को देखो क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया, आइडेंटिफाई क्या करना है, क्वेश्चन किस तरीके से पूछा है। एक क्वेश्चन पूछा है अभी यहाँ पर उसने कि उसने आइडेंटिफाई किया है क्वेश्चन को पार्ट्स में। पार्ट्स में कैसे कि देखो एक क्वेश्चन यहां से शुरू हुआ, पहला क्वेश्चन, cbse किसी भी तरीके से पूछ सकती है ना क्वेश्चन। एक क्वेश्चन किस तरीके से पूछा cbse ने, पार्ट्स में पूछा है। पहला पार्ट क्या है, explain the climate condition of the production of a wheat. Wheat के बारे में पूछा है किसका, कि जो क्लाइमेटिकल कंडीशंस होती हैं वो कैसी चाहिए होती है उसको, ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्या है, इसी के अंदर दूसरी चीज क्या पूछी गई है, name any two major wheat producing states in India. अब दो स्टेट्स बतानी है आपको कि कौन सी दो स्टेट्स हैं जहां पर व्हीट प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन हो गया इसी में से। थर्ड चीज क्या पूछी है, which type of soil is required for its cultivation, इसकी कल्टीवेशन के लिए क्या क्या चीजें रिक्वायर है, ठीक है, तो क्या क्या कंडीशन होती है, सोइल पूछी है कौन सी टाइप की सोइल आपकी जो है रिक्वायर्ड होती है इस कल्टीवेशन के लिए। तो आपके यहाँ सामने देखो एक ही क्वेश्चन में तीन चीजें पूछी गई हैं और तीनों चीजें क्या है, सिर्फ आपने याद रखना वीट की पूछी है, वीट की तीन चीजें पूछी हैं। एक तो पूछा है उसकी क्लाइमेटिकल कंडीशन पूछी है, दूसरी चीज क्या पूछा उसकी स्टेट्स पूछी हैं दो, ठीक है, तीसरी चीज क्या पूछी है उसकी टाइप ऑफ सोइल पूछी है। अब देखो कई बार आप देखोगे अगर आपके पास सैंपल पेपर है या PYQ है आपके पास, तो देखिए उसमें क्वेश्चन अप्रोक्सली ऐसे पूछा जाता है, 3 मार्क्स में क्वेश्चन पूछा 1 1 1, ठीक है, कि एक पहले क्वेश्चन का अगर आप जवाब देते हो तो उसमें आपको 1 मार्क्स मिल जाएगा, अगर उसका सेकंड पार्ट का अगर आप आंसर करते हो तो आपको 2 मार्क्स मिल जाएंगे, अगर थर्ड का भी आप आंसर कर देते हो तो तीनों आपको क्या है, तीनों के आंसर लिखते हो तो तीनों का आपको 3 मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आपका क्या है क्वेश्चन, यहाँ आपको क्या दिखाई दिया कि क्या आइडेंटिफिकेशन की कि क्वेश्चन cbse क्या है पार्ट्स में भी पूछ सकती है, जिसमें आपको बहुत ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। क्या जो पहला पार्ट है उसकी क्या कर सकते हो आप, 1 मार्क्स में उसका लिख सकते हो, नेक्स्ट का, उसके बाद 3। यहाँ पर 2 स्टेट्स आपने मेंशन कर दी और उसके बाद इसकी कंडीशंस बता दी और आपने इसके बाद क्या किया, इसकी सोइल टाइप लिख दो, उसके बाद ये आपके क्या हो जाएंगे 3 मार्क्स आपको cbse क्या है फुल के फुल 3 मार्क्स आपको देगी, आपके नंबर नहीं काटेगी cbse यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आइडेंटिफाई हो गया ना कि इस चैप्टर से क्वेश्चन पहले कैसे पूछा गया, एक तो ये चीज आइडेंटिफाई हुई है। दूसरी क्या चीज आइडेंटिफाई हुई है कि cbse किस टाइप से क्वेश्चन पूछती है, पार्ट्स में, आइडेंटिफाई the parts, ठीक, कि पार्ट्स में भी क्वेश्चन पूछती है। अच्छा, एक तरीका और है कि कैसे आइडेंटिफिकेशन करनी है वो देखिए। एक तरीका ये है कि देखो cbse ने क्वेश्चन पूछा हुआ है ये आपका, देखिए try to read between the lines. इसने कहा है कि एक तरीका होता है कि आपको क्या करना होता है कि जो बीच की जो लाइंस होती है क्वेश्चन की उनको पढ़ना आना चाहिए, ठीक है, तो उससे आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा कि मैंने क्वेश्चन में डालना क्या है, ठीक है। तो आइडेंटिफिकेशन का क्या तरीका हो गया, एक तो हो गया पार्टीशन करके दिए होते हैं तो आपको वो पार्टीशन वैसे ही आंसर करने हैं, तीनों ही पार्टीशन करने पड़ेंगे और उन्हीं के तरीके से करने पड़ेंगे, ठीक है। दूसरा तरीका क्या बताया कि कुछ चीजें होती हैं जो बीच की लाइन होती है जिनको आपको समझना होता है और आंसर करना होता है, ठीक है, तो वो चीज देखो। अब यहाँ पर क्वेश्चन लिया मैंने, यहाँ पर देखिए क्या है, अब wide ranging choice of goods are available in the Indian market. अब ये तो उसने नॉर्मल बात की है कि हाँ जो मार्केट होती है वहां पर बहुत सारी, इंडिया की जो मार्केट है तो वहां पर बहुत सारी वैरायटीज हैं, बहुत सारी चॉइस हैं गुड्स की, ठीक है। ये तो नॉर्मल बात की है, इसने यहाँ कुछ नहीं पूछा, सिर्फ इसने एक जनरल टॉक की है, ठीक है। उसके बाद इसने क्या है, explain the advantages of globalisation. अब ये आपको करना है, आपको क्या लिखना है, सिर्फ पहले तो उसने मार्केट की बात की है कि इंडिया के अंदर मार्केट्स हैं और बहुत सारी चॉइसेस हैं गुड्स के अंदर, ठीक है। दूसरी चीज अब इसने जो कही है, explain the advantages of globalisation. अब आपको क्या समझना है, आपने क्या लाइन निकाली है बीच में से, आपने ट्राई किया कि हाँ ये चीज मुझे एक्सप्लेन करनी है यहाँ पे, है ना, ये वाली आपको एक्सप्लेन करनी है। ऊपर वाली लाइन को सिर्फ उसने एक जनरल टॉक की तरह डाला है, निचले वाली जो लाइन डाली है, जो एक्सप्लेन लिखा है, explain the advantages of globalisation, तो ये आपको एक्सप्लेन करना है यहाँ पर। अब आपको समझ में आ गया कि क्वेश्चन कैसे करना है, मुझे क्या आंसर करना है, कि मुझे एडवांटेजेस, उसके फायदे बताने हैं कि वैश्वीकरण ग्लोबलाइजेशन के क्या फायदे हैं, ठीक है। अब आप उसके पॉइंट्स इजीली लिख सकते हो। 3 मार्क्स में क्वेश्चन पूछा है तो 3 मार्क्स में डाल दीजिए, 3 पॉइंट्स डाल दीजिए। 5 मार्क्स का पूछा है तो 5 मार्क्स, तो आप इसमें 5 पॉइंट्स डालेंगे। और 1 मार्क्स में क्वेश्चन पूछते हैं तो 1 मार्क्स क्वेश्चन डाल दीजिए, या 1 वर्ड भी हो सकता है। तो आपने ये चीजें आइडेंटिफाई करनी है अभी फ्री टाइम में, जो चैप्टर आपके हो चुके हैं आपने उन सबको क्या करना है, अपने प्रैक्टिस करनी है सैंपल पेपर से या फिर PYQ papers लेने हैं। जो चैप्टर हो चुके हैं उनसे क्वेश्चन उठाइए और उनको देखिए cbse ने किस तरीके से क्वेश्चन पूछे हैं, उनको आइडेंटिफाई कीजिए कि किस किस तरीके से पार्ट्स करके पूछा है उसको, या कोई लाइन बिटवीन उठाकर, कोई बिटवीन से कुछ भी लाइन उठाकर पूछी गई है, उसको रीड करके आप देख सकते हो कि कोई बीच वाली लाइन तो नहीं है कि जहां से मुझे क्वेश्चन का आंसर करना है। अब इस क्वेश्चन से आपको क्या समझ में आया कि जो पहली लाइन दी है वो जनरल ही थी, ठीक है ना, दूसरी लाइन मतलब की थी, हाँ इसका मुझे आंसर करना है। जब ये चीज समझ में आने लग जाती है ना तो आपके लिए पेपर अटेम्प्ट करना बहुत ज्यादा इजी हो जाता है। तो आपने अभी से अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी है जो आपके चैप्टर हो चुके हैं, ठीक है। अच्छा, प्रैक्टिस कैसे है? अब प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट, ये आपने कहावत सुनी होगी ना कि जितनी जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतने ही ज्यादा आप परफेक्ट होते चले जाओगे। तो आपने क्या करना है, प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है अपनी, ठीक है। तो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो चैप्टर के अकॉर्डिंग आपने प्रैक्टिस करनी है। एक तो कि जो चैप्टर हो गए, फिलहाल आपका वेकेशन टाइम है तो आप उन्हीं चैप्टर्स की प्रैक्टिस कीजिए जो आपके हो चुके हैं, क्योंकि आप जैसे ही आप जाओगे स्कूल में जाओगे तो आपके यूनिट टेस्ट का भी सिलेबस आपके टीचर इसी चैप्टर्स में से डालेंगे जो आपके हो चुके हैं। तो वो जैसे ही आप जाओगे स्कूल में टीचर आपके यूनिट टेस्ट भी लेंगे, तो उसमें आपकी ये हेल्प हो जाएगी कि आपको पता रहेगा कि क्वेश्चन कैसे पुटअप होते हैं इस इस cbse कैसे क्वेश्चन पूछती है, आपके जो यूनिट टेस्ट का जो सिलेबस है यहाँ से क्वेश्चन कैसे आएगा, ठीक है, आपको पहले ही प्रैक्टिस हो जाए। मे बी टीचर जब यूनिट टेस्ट बनाएगा तो मे बी आपके प्रीवियस क्वेश्चन से उठाकर पूछ ले या फिर खुद से ही ये क्वेश्चंस बनाए, तो आप उसको एक्सप्लेन करने में आपको बहुत ज़्यादा ईजी रहेगा। तो इसीलिए जो चैप्टर आपके हो चुके हैं उन सबको प्रैक्टिस कीजिए आप, वो आपकी यूनिट टेस्ट में भी हेल्प करेगा और आपके फाइनल एग्जाम में भी आपकी हेल्प करेगा, ठीक है। तो और नई अच्छी ट्रिक्स के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए thank you so much. Channel को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। Okay, bye.